प्रालो बच्चू, मैं मॉनिका मायम, आज आपको इंग्लिश का लेसन वन पढ़ाऊंगी, हमारा ये लेसन क्लास एट का है, और आज हम चैप्टर वन पढ़ेंगे, एक पोयम है ये, अनदर चांस, तो चलि हम स्टाट करते हैं, वे जाएंगे हाँ, वे लेज़ वेश्च, तो बिख अच्च, तो मैंके अष्च बिगिने, अच्च तो बट आट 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 अग्चेस, औँ चांगे वेलिए इन विनूंग, it does not take a new day to make a brand new start it only takes a deep desire to try with all our heart to live a little better and to always be forgiving and to add a little sunshine to the world in which we are living so never give up in despair and think you are through for there is always a tomorrow and the hope of starting a new तो बच्चो ये एक बहुत अच्छी पोयम है जो Helen Steiner Rice द्वारा लिखी गई है और अब मैं आपको इस पोयम का अर्थ समझाती हूं तो हम फिर से इस पोयम को एक बार पढ़ेंगे और एक एक लाइन का अर्थ हम समझेंगे इन चार पंक्तियों में कवित्री कहती है कि हमें कितनी बार ये इच्छा होती है हम ये इच्छा जताते हैं कि हमें एक और अवसर दिया जाए एक और मौका दिया जाए ताकि हम एक नई शुरुवात कर सकें बच्चो यदि हमने कोई गलत काम किया है या हमारा कुछ हम हार गए हैं किसी कारे में तो हमें हम लगता है ना हमें कि एक और शुरुवात हो हमारी हमें फिर से एक मौका दिया जाए कि हम दुबारा से उस काम को करें तो कवित्री भी यही कहती है कि हम कितनी मारी इच्छा जटाते हैं कि हमें यह एक और मौका दिया जाए ताकि हम अपनी गलतियों को सुधार सके और एक नई शुर्वात कर सके A chance to blot out our mistakes and change failure into winning इन दो पंक्तियों में भी कवित्री ने यही कहा है कि हम एक ऐसा अफसर दिया जाए ताकि हम अपनी सारे गलतियों को मिटा सके और अपने हार को जीत में बदल सके आगे हम पढ़ते हैं आगे कवितरी कहती है It does not take a new day to make a brand new start It only takes a deep desire to try with all our heart आगे कवितरी इन चार पंकियों में कहती है कि हमें अपनी गलतियां सुधारने के लिए किसी नई दिन की अफशक्ता नहीं है कि हम सोचे कि हमने एक नया दिन तै करना है पहले हम उस दिन से तै करेंगे उस दिन से हम शुरुवात करेंगे नई दिन की नहीं जब भी अगर हमें कोई नई शुरुवात करनी है हमें अपनी गलतियों को सुधारना है तो हमें कोई नई दिन के शुरुवात नहीं चाहिए हमें तो बस चाहिए हमारे दिल में हमारे हिदे में एक तीवर इच्छा उन गलतियों को सुधारने की अगर हमारे अंदर इच्छा होगी तब ही हम एक नई शुरुवात कर सकेंगे ह हमें इस पर नहीं निर्भर करना है कि हमें एक नया दिन चाहिए, हम कल से करेंगे, हम पर्सों से करेंगे, हम संडे से करेंगे, नहीं, हमें अगर अपनी गलतियों सुधार नहीं है, तो हमें दिन नहीं देखना है, हमें देखना है, हमारे मन में एक इच्छा होनी चाहिए, एक तीवरे इच्छा जिससे हम अपनी गलतियों को सुधार सके आगे हम पढ़ते हैं बच्चो To live a little better and to always be forgiving and to add a little sunshine to the world in which we are living आगे कभी तरी कहती है इन पंक्तियों में कि हमें अच्छे से रहने के लिए हमें हमेशा forgiving रहना पड़ेगा, forgiving मतलब दयालू, शमाशील हमेशा हमें सबको शमा कर देना चाहिए and to add a little sunshine to the world in which we are living यदि हम ऐसा करेंगे तो हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, जिस संसार में रह रहे हैं हम अपनी इन अच्छाइयों से उसमें sunshine अड़ करेंगे, sunshine मतलब यहाँ धूप से तत पर यह नहीं है sunshine का, हम उसमें प्रसंता ला देंगे, हम उसे बदल देंगे अपने अच्छाइयों से आगे कवित्री कहती है, so never give up in despair and think you are through, for there is always a tomorrow and the hope of starting a new आगे कवित्री कहती है, कि हमें कभी भी despair नहीं होना है, despair मतलब निराश, हमें कभी भी despair नहीं होना है और हमें सोचना है कि हम इससे निकल जाएंगे, हम you are through, हम इससे निकल जाएंगे, क्योंकि for there is always a tomorrow and the hope of starting a new अगर हम अपने failure से, अपनी असफलताओं से हाड रहे हैं, लगता है कि हम हाड चुके हैं कि नहीं, हमें अपने असफलताओं को सफलताओं में बतलना है और इसके लिए हमेशा एक tomorrow है, एक नया अकल है, कि हमें अपनी hope नहीं छोड़नी है, अपनी आशा नहीं छोड़नी है अगर हम अपनी आशा नहीं छोड़ेंगे, तो हम एक start, कोई नया दिन हम अपना नहीं निकाल सकेंगे, हम नहीं शुरुवात नहीं कर सकेंगे तो बच्चों, आप सब कोई समझाई, पोयम, तो आप सब भी इसको पढ़ेंगे, word to word पढ़ेंगे, और इसकी exercise मैं दूंगी आपको, तब आप इसे करेंगे, आप खुद इसकी अर्थ भी लिखेंगे अपनी copy में, ठीक है, ओके बच्चों, फिर मिलते हैं, बाई बाई